फिर है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के I am badminton अभियान में किसे एम्बेसडर के रूप में शामिल किया गया था? तो आंसर होगा पीवी सिंधु को। और वैसे अभी इसी साल की बात है, इनके ऊपर एक बुक भी आई थी जिसका नाम क्या है, shuttling to the top the story of PV Sindhu, जिसको लिखा था वी कृष्ण स्वामी ने। और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कुआलालंपुर मलेशिया में। फिर है IT company TCS, ये किस देश के पहले डिजिटल बैंक को लॉन्च करेगी? तो आंसर होगा इसराइल। इसराइल की कैपिटल यरूशलेम है, करेंसी है इजरायली न्यू शेकेल और प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। और टीसीएस की बात करेंगे तो इसके एमडी सीईओ का नाम याद रखो, राजेश गोपीनाथन है। फिर है विश्व पुस्तक व कॉपीराइट दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेईस अप्रैल को। और 2020 की विश्व पुस्तक राजधानी रही कुआलालंपुर मलेशिया। और इसका स्लोगन भी था के एल बाका केयरिंग थ्रू रीडिंग। फिर इंटरनेशनल मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन का नया का नया अध्यक्ष बनाया गया राकेश शर्मा को। ये वैसे अभी तक है ना बजाज ऑटो के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे। और इंटरनेशनल मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरिंग का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में। फिर अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ के ऑनलाइन नेशंस कप में भारत की ओर से कौन खेले थे? तो आंसर होगा विश्वनाथ आनंद, हमारे पहले ग्रैंड मास्टर। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सबसे पहले इनको ही मिला था 1991 में। और इनकी अभी एक ऑटोबायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी भी आई थी माइंड मास्टर के नाम से, वो भी ध्यान रखना। और इनको वर्ल्ड वाइड फंड इंडिया के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का भी राजदूत बनाया गया था, ये भी याद रखो। फिर है वॉश करो नाम से मोबाइल एप्लीकेशन किसने डेवलप किया? ट्रिपल IT Delhi ने। ट्रिपल IT Delhi मतलब Indraprastha institute of information technology Delhi. तो ये जो वॉश करो नाम का एप्लीकेशन है, लोगों को कोविड नाइन्टीन के बारे में चेतावनी देगा, उन्हें जागरूक बनाएगा। फिर है किसे हुआवेई टेलीकॉम इंडिया का नया सीईओ बनाया गया? डेविड ली को। हुआवेई ये चाइनीज कंपनी है, चाइना शंघाई में इसका हेडक्वार्टर है। फिर है किस पेमेंट बैंक ने डेबिट कार्ड जारी करने के लिए मास्टर कार्ड के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा Paytm पेमेंट बैंक ने। Paytm की स्थापना 2010 में हो गई थी, नोएडा में मिल जाएगा आप हेडक्वार्टर। फाउंडर इसके विजय शेखर शर्मा है। फिर है रैपिड स्क्रीनिंग के लिए तिरंगा नाम का वाहन कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा केरल में। तिरंगा का मतलब भी होता है यहाँ पे टोटल इंडिया रिमोट एनालिसिस निरोग्य अभियान। फिर है किस राज्य ने आयु एवं सेहत साथी एप्लीकेशन को लॉन्च किया था? राजस्थान सरकार ने। और राजस्थान ये लॉकडाउन लगाने वाला आ, सबसे पहला राज्य भी था, मार्च में लॉकडाउन लगाया था सबसे पहले इसने। उसके अलावा रैपिड टेस्टिंग शुरू करने वाला भी पहला राज्य राजस्थान ही है। बढ़ते हैं आगे। फिर है नानाजी देशमुख गौरव ग्राम सभा पुरस्कार जीता था किसने? जम्मू कश्मीर सरकार ने। फिर है संपर्क दीदी नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन किसने लॉन्च किया था? उत्तराखंड की सरकार ने। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। और यहाँ के देखो दो कैपिटल है, समर कैपिटल गैरसैंण बन गई तो विंटर आपकी देहरादून है। फिर एक कोरोना वायरस के हॉट स्पॉट क्षेत्रों के लिए आप्त मित्र नाम की एप्लीकेशन किसने लॉन्च की थी? कर्नाटक की सरकार ने, जिसकी कैपिटल बेंगलुरु है, मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वाजूभाई वाला। फिर है भारत की पहली कोविड नाइन्टीन नमूना संग्रह मोबाइल लैब को लॉन्च किया था हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने, जिनका निर्वाचन क्षेत्र लखनऊ है। फिर है केंद्रीय मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, जो कि अब शिक्षा मंत्री हैं हमारे, इन्होंने विश्व पुस्तक दिवस पर सोशल मीडिया पर कौन सा अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा hashtag my book my friend. तो उन्होंने पुस्तकों के महत्व के बारे में बताते हुए सभी छात्रों को बोला कि अपनी अपनी एकेडमिक बुक्स के अलावा आप अपनी पसंद की किताबें भी पढ़ें। फिर है C S I R I G I B ने कम लागत वाली कोविड नाइन्टीन टेस्ट किट डेवलप की, जिसका नाम क्या है? फेलुदा उसका नाम है। और इसका नाम महान फिल्मकार सत्यजीत रे की कहानियों की जो जासूसी पात्र थे फेलुदा, उसके नाम पे रखा है। C S I R I G I B मतलब हो गया council of scientific and industrial research, institute of genomics and interactive biology. फिर है बंटर ब्लिट्ज कप किसने जीता? तो आंसर होगा एलिरजा फिरोजा ने, ईरान से हैं ये। और इन्होंने हराया था world chess champion Mark Magnus Carlsen को, जो कि नॉर्वे से हैं। ये एक ऑनलाइन चेस कंपटीशन था। फिर है डोनाल्ड ट्रंप ने शीर्ष विज्ञान बोर्ड के सदस्य के रूप में किसको नियुक्त किया था? सुदर्शन बाबू को। फिर है किसने लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज शुरू की थी? तो United Nation Office on Drugs and Crime ने, जिसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। फिर है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसके डायरेक्टर जनरल हर्षपाल सिंह है। तो अभी इसने कासोवाल एनक्लेव जो कि पंजाब में है उसको जोड़ने के लिए किस नदी पर एक पुल बनाया? तो आंसर होगा रावी नदी पे। और वैसे बीआरओ ने अभी कुछ समय पहले अरुणाचल प्रदेश में दापोरिजो पुल भी बनाया था सुबनसिरी नदी पे। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के current affairs को भी रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किसे भारत का कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया? तो आंसर होगा टेको कोनिशी को। एशियन डेवलपमेंट बैंक जिसकी स्थापना 1966 में हुई, हेडक्वार्टर इसका मनीला फिलीपींस में है और इसके अध्यक्ष का नाम है मसात्सुकु असाकावा। अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक के नए वाइस प्रेसिडेंट बने थे अशोक लवासा। और अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक से एक और अपॉइंटमेंट हमने देखा था, इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने कौन? समीर कुमार खरे। फिर अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस यानी कि international day for the preservation of the ozone, या जिसे आप वर्ल्ड ओजोन डे भी बोलते हैं, ये हमने 16 सितंबर को मनाया, जिसकी थीम क्या थी? Ozone for life 35 year of ozone layer protection. फिर है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने थॉमस कप और उबेर कप को कब तक के लिए पोस्टपोन कर दिया? तो अब ये 2021 में होंगे। वैसे ये इसी साल अक्टूबर में होने वाले थे। कहाँ पे होने वाले थे? डेनमार्क में। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, इसका हेडक्वार्टर कुआलालंपुर में है। फिर है Paytm फर्स्ट गेम के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? सचिन तेंदुलकर को।
फिर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नमामि गंगे योजना और अमृत योजना के तहत कई सारी परियोजनाओं का उद्घाटन किया अभी कहाँ पे? बिहार में। फिर एक ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? 54 नंबर पर रहा है भारत और इसमें टॉप पे रहा है टर्की। फिर है Indian council for cultural relations का नया सांस्कृतिक प्रतिनिधि कल्चरल रिप्रेजेंटेटिव बनाया किसको? विवेक रंजन अग्निहोत्री को। फिर है Jinnah his success failure and rule in history नाम की बुक को लिखा इश्तियाक अहमद ने, और ये बुक पाकिस्तान के संस्थापक कहे जाने वाले मोहम्मद अली जिन्ना के जीवन पर लिखी गई है। फिर है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कोरोना विजय रथ का शुभारंभ किया? छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने। तो कोविड 19 के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए है ये। फिर है राजस्थान रॉयल्स के ब्रांड एम्बेसडर अभी बने कौन? कौन दोबारा से ब्रांड एम्बेसडर बने हैं ये। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? माइनस का नाइन परसेंट। अभी क्रिसिल ने और एस एंड पी ने भी माइनस का नाइन परसेंट ही लगाया था अनुमान। फिर एक ग्रेट लर्निंग ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा विराट कोहली को। बढ़ते हैं आगे। तो कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करते हैं। आपसे पूछा जा रहा है दुनिया की सबसे ठंडी जगह जहाँ पे लोग रहते हैं वो बताओ कहाँ पर है और कौन सी है। वो रशिया में है और उसका नाम है ओम्याकोन। फिर है गोविंद सागर झील, ये कहाँ पर है? ये आपको मिलेगी हिमाचल प्रदेश में। ये सिखों के जो दसवें गुरु थे, गुरु गोविंद सिंह जी, उनके नाम पर रखा गया इस झील का नाम। और आपका जो भाखड़ा नांगल डैम है वो यहीं पर है, सतलुज नदी पे है ये। फिर है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील, ये कहाँ पर है? ये आपके उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगी ये। आपको बताया सोन नदी की सहायक नदी है रिहान रिवर, और उसी पे एक डैम है रिहान डैम, और वहीं पर है आपके गोविंद वल्लभ पंत सागर झील। फिर है नागार्जुन सागर झील, ये आपकी कृष्णा नदी पे है और कहाँ मिलेगी आपको ये? आंध्र प्रदेश में। फिर है कृष्ण राज सागर, ये आपके कर्नाटक में है, कावेरी नदी पे है ये। फिर है मुरलेन नेशनल पार्क, ये कहाँ पर है? ये मिजोरम में है। काबुल लामजाओ नेशनल पार्क आपको मिलेगा मणिपुर पे, ये लोकटक झील पे है, एकमात्र दुनिया का तैरता हुआ नेशनल पार्क है ये। फिर है जल्दापारा नेशनल पार्क, ये मिलेगा आपको पश्चिम बंगाल में। फिर है सोनई रूपई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये असम में मिलेगी आपको। फिर आपको बताना है यूएसए की जो रिपब्लिकन पार्टी है जिसके आपके प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, तो उस पार्टी का जो चुनाव चिन्ह है ना वो किस भारतीय पार्टी का भी है? तो हाथी है, और हाथी आप जानते हो बहुजन समाज पार्टी का है। और एक तो डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी हो गई, इनकी अपोजिट पार्टी है डेमोक्रेटिक पार्टी जिसके बराक ओबामा थे, बिल क्लिंटन थे, तो उनकी जो पार्टी का चुनाव चिन्ह है वो डोंकी है। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे। पहला प्रश्न है राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा सात अगस्त को।
फिर है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, जैव ईंधन दिवस 10 अगस्त को मनाया और 10 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय शेर दिवस भी मनाया जाता है। अच्छा, जैव ईंधन से याद रखना, मैंने आपको बताया भी है, जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना था? राजस्थान। फिर है विश्व मानवतावादी दिवस, वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे 19 अगस्त को मनाया जाता है। एक ह्यूमन राइट डे भी होता है जो हम 10 दिसंबर को मनाते हैं। फिर है इंटरनेशनल सीनियर सिटीजन डे 21 अगस्त को मनाया हमने, और सीनियर सिटीजन यानी कि बुजुर्ग व्यक्तियों के लिए एक डे और होता है, international day of older person, 1 अक्टूबर को मनाया जाता है उसको। फिर है नेशनल स्पोर्ट्स डे 29 अगस्त को मनाया, और एक इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे भी होता है वैसे आपका, वो 6 अप्रैल को मनाते हैं। और ये नेशनल स्पोर्ट्स डे तो अभी 29 अगस्त को मनाया था, अभी मेजर ध्यानचंद जी की जयंती पे मनाया जाता है। ये महान हॉकी प्लेयर थे मेजर ध्यानचंद जी। फिर है वर्ल्ड फोटोग्राफी डे 19 अगस्त को मनाते हैं। फिर इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को, और इसकी थीम भी थी ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन। और वैसे एक नेशनल यूथ डे भी होता है जो हम स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन को मनाते हैं, वो होता है 12 जनवरी को। फिर है विश्व हाथी दिवस, ये 12 अगस्त को मनाया हमने विश्व हाथी दिवस। अच्छा बताओ तो हाथी किन किन राज्यों का स्टेट एनिमल है? केरल का है, कर्नाटक का है और झारखंड का है। फिर है विश्व आदिवासी दिवस, वर्ल्ड ट्राइबल डे 9 अगस्त को मनाया। फिर है world health day, world health day हम मनाते हैं 7 अप्रैल को। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को कम से कम एक लाइक ज़रूर करना, और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ में अपने स्टडी ग्रुप में एक बार इस वीडियो के लिंक को शेयर ज़रूर कर देना। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।